श्विल्यार रख्मानिवरीम Standard Capital Securities का YouTube चैनल और sclstrade.com हुकूमत की तरफ से इजारा सकूक का इजारा अभी निगरान वजीराजम भी स्टाइट चेंज के अंदर मौझूद बड़ी जवर्दस चीज है और अब हां लोगों को भी इसका एकसेस मिन सकेगा ब्रोकर्स के पास भी ये ट्रेड हो सकेंगे मेरी खाइश ही है कि ये कैट्स पर यहनी आम एक्सचेंज पर ही ट्रेड हो इसके लिए बैट्स की तद्गन ना हो बार लिए है कि ये 20 से 22 परसंट के रिटर्न के मुनाफिक के इजारा सुकूप जो नवे बिलियन के लाँच होने जा रहे हैं आठ दिसंबर से इसकी आप्शन शुरू होगी और ये मामला जारी रहेगा दिसंबर जैनबरी फैबरी तक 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 नवे बिलियन रुपे जो हैं वो रुकूमत को लेने हैं और आम पबलिक इसमें बर्चड़ता रिसा लेगी 20 से 22 परसंट मुनाफिक के लिए जो सुकूप होता है वो आम कमर्शन पेपर या बॉन्ड से मुफ्तलिफ होता है वो इस्लामिक चीज होती है उसकी बज़र ये है कि उसके पीछे कोई भी कमर्शन एरपोर्ट हो सकता है वो मोटर बेव हो सकती है और इस्तार की बहुत सारे पोर्ट्स हो सकते हैं बागल पाकिस्तान में ऐसे अभी भी असासे मौझूद होंगे जिनके पीछे हकुमत पाकिस्तान आम लोगों से सुकूप ले सकती है मैं तो ये समझता हूँ कि जो रोशन डिजिटल एकाउंट का भी जो सिल्सला था overseas पाकिस्टानीस के लिए उस वो भी अगर सुखूक होता तो बहुत बेतर होता और उनके लिए भी सुखूक अगर लाँच हो तो इसका जो है वो बहुत अच्छा रिस्पॉंस आ सकता है क्योंकि हम जानते हैं कि उपमध पाकिस्टान को सब पैसों की जरूरत है जो बजट डेफिसेट भी बहुत जादा बढ़ रहा है और फिस्कल रिस्पॉंस बिलिटी एप भी ब्रीच हो रहा है बार बार आप आप आप्शन में आके पैसे नहीं लेसकते कमर्शल बैंकों से तो इतने महेंगे पैसे कमर्शल बैंकों से ये चीज जो वो समझ में नहीं आ רी थी तो सकूक का ज़रा मेरे खियाल में इस पर जा से है तो ये इस में लोग 1976 लेंगे शर्कत करोंगे लोगों को आप्शनज चाहिए करें पैंचनेस को आप्शनज चाहिए होते हैं तो ये एक सारी का है और नवे बिलियन रुपे का है बीस से पाइस परसेंट का मुनाफ़ा काफी जो है मैं समझता हूं कि पसंदीदा होगा लोगों के लिए तो मैं समझता हूं कि लोगों को इसमें शरकत करनी चाहिए लोग करेंगे और ब्रोकर्स अगर इसको एक्चेंज पे ट्रेड कर सके तो मैं समझता हूं कि ये बड़ी चीज होगी अरबाब इफ़तार को चाहिए कि वो इसको के सी एंडिड के एक्चेंज पे इसको ट्रेड कर होगी तीसी निनार भी जो है बीस हरवरी को होगी ये स्टॉक एक्षेंज इंतजाने की तरफ से जो नोटिस मौसून हुआ अब मैं तोड़ा सा बात करूंगा जिस मौदू पे हम काही दिनों से बात कर रहे हैं वो पाकिसान सौविन वेल्थ फंड इस हवारे से मैं बहुत दफा बात कर चुका हूँ इसमें ओजी बीसी के स्टेक जा चुके हैं पीपियल मारी पेट्रॉलियम और नेशल बेंक के स्ट फंड का वो तक्रीबान 7.8 बिलियन डॉलर स्टा है जो अभी हुए नहीं है ये दरसल ये उस असासों की क्यमत जात है जो के इस सौविन फंड में दिखाई जा रही है इसमें नीलियम जेरिम हाइडरो का प्रोजेक्ट भी है जो के बहुत ही बड़ा प्रोजेक्ट है जो क कासी सारों से बनता रहा पिर यानि जो पिछला दोर हुकूमत था दोजार बीस एकिस में ये कमर्शलाइज होई गया बीच में जो अभी हुकूमत आई थी यानि दोजार बारिस से लेके दोजार तेईस तक तो उनके दोर में थोड़ा से ये बन रहा लेकिन फिर वापस कम पाकसान बाहल तकरिवान इसकी मालियत देख रही है 7.8 बिलियन डॉलर्स और सौधी और UAE के इंवेस्टर्स से वो जो एक्विटी पार्टिसिपेशन चार रहे थे वो आ चुकी है अब उनकी तरफ से पाकिस्तान में पैसे आना या कोई भी सरमाया कारी करना बाकी है तो यह जो मालियत एसेट वैल्यू दिखाए जा रही है मैंने इससे पहली भी बाग की थी OGDC PPN की वो तकरिवान 200 और फैसे उपर पर शेयर के साब से दिखाए जा रही है मारी की भी एक बड़ी वैल्यू दिखाए जा रही है और नेशनल में जो इस वक काफी डिस्काउंट प एक मसला चल रहा था पैंशन और ड्रेजुटी के पैसे सेट आफ नहीं हो सके नहीं हो पारे पचास और चमवन बिलियू है मैंने आफ्री दतार रिपोर्टेट डिकाउंट्स में देखे थे अब ये फिगर और बड़ चुकी है बागल अगर ये चीज़े सेट आफ हो जो क किताब की कंडिशन ऐसी है कि वो सेट आफ हो सकते हैं तो और अगर फरस करेंगे उसमें ये लोग करते हैं और सुप्रीम कोर्ट के फैस्टों पे अमन दरामत करते हैं तो ये है कि नेशनल बैंक और पाकिस्टान के चीज़ें जो है वैलेशन भी नहीं है दूसरे बैंकों क इसवाद आप जानते हैं कि यूबियल बैंक हर कौटर में 11 उपर का डिविडिन्ट देता है, MCB बैंक साथ से 8 उपर का डिविडिन्ट देता है, मीजान बैंक भी 5 उपर का डिविडिन्ट देना शू हो गया है, बैंकल भी, बैंकल फलाफ यह में भी डिविडिन्ट देते तो क्यों ना नेशनल बैंक भी उस सफ में शामिल हो जाए जो के जाधा डिविदेंट दे सके अब ये पाक्सान सौवन वेल्टर फंड में इसके स्टेक्स जा चुके हैं आप सैंडर्ड कैपिल सिक्यूरिटी स्टेक्ड यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजे और सुकुक के हवाले से मीडिया पे देखते रहिए इसके अलावा पाक्सान सौवन वेल्टर फंड में जितने भी शेर्स आये हैं जिनका तस्क्राइम ने किया है इनके फंडमें तो समयूब्साइब सेस्ट्वाइब फिंटर या पट्श कुड या झाल झाल